ना मशीन से आ सकते हैं, मशीन हैंग करके, नहीं वरना तो वैलिड ठप्पा पेपर पे आता ना चुनाव तो इनका मुँह काला कर देती जनता मार मार के ठप्पे। तो गरीब आदमी तो चुनाव लड़ने के लिए पैदा नहीं हुआ, वो तो सिर्फ़ वोट देने के लिए पैदा हुआ है, चिल्लाने के लिए पैदा हुआ है, नारे लगाने के लिए पैदा हुआ है, दरी बिछाने के लिए पैदा हुआ है। मगर देश का नेता बनने की कोशिश करेगी तो उसको जेल का रास्ता थमा देंगे। नई नई चीज़ें ले आएगा, कभी उछल कूद ले आएगा, कभी कहेगा मैं ये करूँगा। प्रधानमंत्री मेंटल हो गया है, इसे इलाज कराना चाहिए अपना। और ये प्रधानमंत्री हमको ऐसे लगता है, कई बार तो ऐसे लगता है जोकर है, ड्रामेबाज है, कभी कुछ लगा लेगा, कभी सींग से लगा के आ जाएगा, कभी मुकुट लगा लेगा, हाँ, कभी ऐसे लगा कि अपने आप को राजा स्थापित करा इसने। ये लोगों के कहता मंगलसूत्र बचाऊँगा, चाहे उरी हो, पठानकोट हो, पुलवामा में, तो जितने शहीद हुए सैनिक, उनकी पत्नियों के मंगलसूत्रों का दोषी है प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI. पाखंडवादी व्यक्ति है, ये झूठा है और मक्कार है। इस प्रधानमंत्री का बिल्कुल बाइकआउट करना चाहिए पूरे देश के लोगों को। ये किसी का सगे भला नहीं, गुलाम बनाने की तैयारी कर रहा नरेंद्र MODI. आरएसएस के लोग अच्छे दिन दिखा दिखा के देश के बहन बेटियों को नंगे कर दिया, और ये कहते थे गाय माता गाय माता। ये वो लोग हैं जो गाय को कटवाते हैं, गाय माता का एक्सपोर्ट करते हैं, उसका कत्ल करके उसको बेचते हैं और देश की जनता को लड़ाते हैं गाय माता के नाम। बेशर्म हो, मर जाओ।
उनका एक सवाल था सर कि जो इस बार वो 400 के पार सीटें ला सकते हैं, तो आपको क्या लगता है कि वो बहुत ज़्यादा उत्साहित में बोल रहे हैं या फिर प्राइम मिनिस्टर इतने आश्वस्त हो चुके हैं कि 400 पार ला ही सकते हैं सीटें?
देखिए वो कुछ भी बोल सकते हैं, ठीक है ना। वो प्रधानमंत्री हैं देश के, उन्हें एक हाँ मतलब ये हो गया कि हम कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि सरकार हमारी है, शासन हमारा है, हाँ ईवीएम हमारी है, भारत निर्वाचन आयोग हमारा है, तो हम जो बोलेंगे वो हो जाएगा। तो मतलब कि ये कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री जो इस तरीके के सवाल कर रहा है तो इसका मतलब कहीं ना कहीं वो घोटाला करेगा जो 400 पार बता रहा है। पहले कोई प्रधानमंत्री ऐसा नहीं रहा जिसने ये कहा हो कि हम इतनी सीटें ला रहे हैं या इस तरीके की ला रहे हैं। पहले कोई प्रधानमंत्री होता तो वो अपने काम गिनाता था कि हमने ये काम किया है सर, ये काम किया है, आप इस पर हमें वोट कीजिए, हमारी दस साल की सरकार रही, उसका कार्यकाल गिनाता था। मैं दस साल का कार्यकाल ही गिनाना कम, ये तो CONGRESS के मैनिफेस्टो ले आता उठा के। CONGRESS ने ये कहा है तो CONGRESS शासन में थोड़ी है, इतना मूर्ख प्रधानमंत्री है भारत का। हाँ?
आप प्राइम मिनिस्टर के काम को लेकर आप कह रहे हैं, प्राइम मिनिस्टर ने अभी जो एक अपना एजेंडा सेट किया है 100 दिन का, अब उसको बढ़ाकर 125 दिन का करने वाले हैं। उन्होंने कहा है कि बेसिकली हम 100 दिन जो एजेंडा सेट करते हैं अपने काम को देते हैं, जिसमें उन्होंने प्रीफर किया है कि मैंने जो फर्स्ट मेरा प्रायोरिटी रहेगा यूनिफॉर्म सिविल कोड, जिसमें एक वन देश एक देश एक इलेक्शन। इस पे आपका क्या कहना है? बहुत लोग विपक्ष के सवाल उठा रहे हैं इस पे, उसका कहना है कि एक ड्रेस हो जाएगा और एक राशन हो जाएगा। आपका इस पे क्या कहना है? आप इस यूनिफॉर्म सिविल कोड पे क्या कह सकते कहना है आप?
कुछ नहीं, मूर्ख है प्रधानमंत्री। यहाँ जरूरत है शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार, सुरक्षा की, ये महत्वपूर्ण है और ज़रूरी है भारत के लिए। महँगाई पे कंट्रोल है, इस पर कोई बात करना नहीं चाहता। यूनिफॉर्म पहना क्या करेगा? नंगे घूम रहे हैं क्या भारत के लोग, ये बता। फिर तूने कहता चावल गेहूँ चार किलो देगा, तो इससे देश चलेगा क्या?
स्कूल बंद कर दिए, स्वास्थ्य सेवाएँ बंद कर दी आपने, बहन बेटी सुरक्षित नहीं है, निर्वस्त्र घुमाई जा रही है, सेना के जवानों की पत्नियों को निर्वस्त्र घुमाया जा रहा है। तो ये कौन सा बिल है? समझे नहीं? ये तो ज़िंदगी देश के भारत दिल को ठेस पहुँचाने वाला प्रधानमंत्री है। और ये झूठा है कभी तीन तलाक। भाई तीन तलाक से क्या लेना हमें? तो ऐसे ऐसे मुद्दे लाता है, इसका कोई मतलब नहीं, रीजन नहीं है। ज़रूरत वहाँ मेन जो ज़रूरत है, मूलभूत जन सुविधाओं की ज़रूरत है, शिक्षा, स्वास्थ्य, रोज़गार, सुरक्षा, ये मुख्य हैं। ये चार स्तंभ है भारत के एक तरीके से। असली स्तंभ तो यही है, इससे मज़बूत होगा भारत, मगर उसको ख़त्म, नई नई चीज़ें ले आएगा, कभी उछल कूद ले आएगा, कभी कहेगा मैं ये करूँगा, कल कहेगा कि चुटिया रखवाऊंगा, ऐसे नहीं ऐसे रखवाऊंगा, चुटिया सबके ऐसी चुटिया होगी, है, चुटिया कोड बिल लाएगा। तो ये ऐसी ऐसी चीज़ें, ये प्रधानमंत्री मेंटल हो गया है, इसे इलाज कराना चाहिए अपना। है, दूसरे लोग जो हक और अधिकार की बात कर रहे हैं, ईडी सीबीआई उसके लिए काम करती है। जो ईडी सीबीआई को आप कहते थे निष्पक्ष कार्रवाई करने वाले हैं, है, ये एजेंसियाँ, वो एजेंसियाँ आज की दलाल दिखाई देती हैं, कोई विश्वास नहीं करता ईडी और सीबीआई पे, है, कहते हैं दलाल दलाल हैं ये एजेंसियाँ। तो ये मजाक बना दिया एजेंसियों का भी इसने, है, भारत के प्रधानमंत्री ने। और ये प्रधानमंत्री का हमको ऐसे लगता है, कई बार तो ऐसे लगता है जोकर है, ड्रामेबाज है, कभी कुछ लगा लेगा, कभी सींग से लगा के आ जाएगा, कभी मुकुट लगा लेगा, है, कभी ऐसे लगा कि अपने आप को राजा स्थापित करा इसने, है, सिंगोल स्थापित करके।
आप आप प्रधानमंत्री को ड्रामेबाज कह रहे हैं। प्रधानमंत्री का इसी पे कहना है कि हम एक कल्चर से जुड़े होते हैं, हम कहीं भी जाते हैं, वो राजस्थान जाते हैं या फिर तेलंगाना जाते हैं, तमिलनाडु जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, वहाँ की कल्चर को अपनाते हैं। और यही आपने कहा ईडी पे सवाल, तो ईडी पे कहना है कि 2004 से लेकर 2014 तक ईडी जो जो भी पक्ष में थी, जो सत्ता पक्ष में थे, ईडी उनका कोई काम नहीं करती थी, वह केवल ब्लैक मार्केटिंग की ओर जाती थी, क्योंकि सत्ता पक्ष के लोग उसको अपने इन्वेस्टिगेशन में लगाती रही थी, उसको उससे दूर रखते थे, उसको केवल ब्लैक मार्केटिंग, चीनी की ब्लैक मार्केटिंग, चावल की ब्लैक मार्केटिंग की ओर लगाया जाता था, जबकि केवल हम विपक्ष में थे, केवल पैंतीस लाख करोड़, पैंतीस लाख रुपए जब अरे की संपत्ति जब्त हुई, जबकि आपका 2014 से लेकर 2017 तक उन्होंने पश्चिम बंगाल, झारखंड में जो उन्होंने जब्त किए हैं, जो 2200 करोड़ ईडी ने जब्त किए, अब उनका जो काम हो रहा है सही ढंग से हो रहा है, ईडी को सही तरीके से काम करने के लिए एक स्वतंत्र किया गया है, ये प्राइम मिनिस्टर MODI का कहना था।
पहले गुलाम थी क्या ईडी जो ये स्वतंत्र करेगा? और आपने कहा ईडी जमाखोर, पहले जमाखोरों के यहाँ छापे मारती थी, अब इन्होंने क्या किया, जमाखोरों को एक इन्होंने कानून बना दिया, जमाखोरी काले धन को एक कानून बना दिया इन्होंने। जितने बीच के लोग हैं मीडिएटर, वो अपना जमा करेंगे, देश की जनता को जो उपभोक्ता है उनको महंगा करके बेचेंगे। किसान को लागत मेहनत का उचित दाम सही नहीं मिलेगा उनको, वो एमएसपी के रेट के लिए लड़ते रहेंगे।
देश के फौजी, सेना के सिपाही वन रैंक वन पेंशन के लिए तरसते रहेंगे। और ये पहला प्रधानमंत्री है जिसके ऊपर देश के सेना के शहीदों की हत्या का मामला इसके ऊपर लगता है, आरोप लगते हैं। ये लोगों के कहता मंगलसूत्र बचाऊँगा, चाहे उरी हो, पठानकोट हो, पुलवामा में, तो जितने शहीद हुए सैनिक, उनकी पत्नियों के मंगलसूत्रों का दोषी है प्रधानमंत्री नरेंद्र MODI. ये जवाब दे, उनके मंगलसूत्र ला दे, लाके नहीं, उनका कुछ नहीं लाके दे रहा है। तो ये पाखंडवादी व्यक्ति है, ये झूठा है और मक्कार है। इस प्रधानमंत्री का बिल्कुल बाइकआउट करना चाहिए पूरे देश के लोगों को। ये किसी का सगे भला नहीं है, ना दलितों का, ना शोषितों का, ना वंचितों का, ना पिछड़ों का, ना आगड़ों का, किसी का ये साथी नहीं है। ये सिर्फ ड्रामेबाज है और इसका काम है ड्रामा करना।
आप जैसे बोल रहे हैं कि बहुत विपक्ष भी सवाल उठाती है, हर लोग सवाल उठाते हैं कि अंबानी और ADANI के पक्ष में प्रधानमंत्री झुके रहते हैं। प्रधानमंत्री का उस इंटरव्यू में सीधे साफ कहना है कि जो अंबानी ADANI है उनको हम क्यों ना सपोर्ट करें, अगर देश के लिए स्किल्स काम कर रहे हैं, उनके जो मैन्युफैक्चरर्स के जरिए लोगों को रोजगार मिल रहा है तो उसका हम सपोर्ट क्यों नहीं कर रहे, उसका सराहना क्यों नहीं करें। रोजगार की बात हुई तो उन्होंने कहा कि जो माइक्रो फाइनेंस के जरिए लाखों करोड़ युवाओं को जो 10 साल में जो रोजगार प्रोवाइड हुआ है, जो 5G जो आया है उसके तहत लोगों को रोजगार प्रोवाइड हुआ है, इस पर लोग नहीं कहते हैं। जो विपक्ष का, उनका कहना है कि विपक्ष सरासर झूठ आरोप लगा रही है जिसका कोई तर्क नहीं बनता।
मेरी मैडम, ये कौन सी कंपनी को दे रहे हैं? प्राइवेट लिमिटेड कंपनियों को दे रहे हैं। लोग ठेकेदारी प्रथा के माध्यम से गुलाम बनाना चाहता है देश को। और जबकि देश के आप खुद ही देख लो, अग्निवीरों को देख लो, चौबीस साल का लड़का रिटायर हो जाएगा चार साल में, बीस साल की उम्र में उसकी नौकरी लगेगी, सेना में जाएगा, चार साल में रिटायर, चौबीस साल का युवा रिटायर। और खुद कितने साल का है प्रधानमंत्री? बूढ़े, कितने साल का तू? चौहत्तर साल का। और खुद क्या कहता, मुझे एक मौका और देंगे तुझे मौका, एक भूतनी के, बूढ़ा हो गया तू। देश के युवाओं को कहता चार साल में रिटायर। तो सोचने वाली बात है, देश के युवाओं को समझने वाली बात है। और किसको कह रहा अंबानी ADANI क्यों दे रहा भाई? देश के लघु कुटीर और घरेलू व्यापार को बढ़ावा दोगे जब तो ये देश बढ़ेगा। उनको तो पॉल्यूशन के नाम पे तुम बंद करा रहे हो। और ये अपने माई बापों को जो विदेशों से आ रही हैं बड़ी बड़ी कंपनियां, CHINA के आ रहे हैं जो जो कह रहे हैं चार सौ पार, चार सौ पार का मतलब जान रही हो? लास्ट टाइम दो सौ पार हो गया CHINA अंदर, भारत के अंदर। मानसरोवर भी ले डूबा हो है, कितनी हमारी जमीनी हड़प हड़प कर चुका है CHINA. सौ किलोमीटर भारत के अंदर एंट्री कर चुका है इनके शासन में। CHINA का विरोध करते थे, अब की बार चार सौ किलोमीटर अंदर आ जाएगा इनका शासन आते ही। और यहाँ शासन किसका होगा? मुगलों का हुआ, अंग्रेजों का हुआ, अब की बार चाइनीज का होगा।
समझे? हक्का चीनी पाई पाई, समझे? नहीं रहेगा कोई भारत का सिपाही। बीमार पड़ जाओगे तो नहीं मिलेगी दवाई, सिर्फ चिप लगेगी, चिप लगाई आपके हाथ में ठीक कर दी, समझे? तो ये वो लोग हैं, चाइनीज लोग आ जाएंगे। चाइनीज लोगों का इस देश पे है पूरी तरीके से दबदबा हो जाएगा और ये देश गुलाम हो जाएगा। और CHINA के लोग तो काम कराएंगे आपसे, आपका सब चीज़ ले लेंगे। आप सोच क्या रहे हैं, आपके अंदर चिप सेट कर देंगे, आपके सोचने पे जरा जरा सी चीज़ की वो खबर रखेंगे और आपसे उसी तरीके से काम कराया जाएगा। तो आपको फिर गुलाम बनाया जाएगा पूरी तरीके से, बदुआ गुलाम। तो इस भारत को गुलाम बनाने की तैयारी कर रहा नरेंद्र MODI, आरएसएस के लोग। ये लोग नहीं चाहते कि भारत के लोग मजबूत हों, भारतवासी मजबूत हों। और जब भी भारतवासी आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो उनको डाउन किया जाता है, उनके हक और अधिकार छीने जाते हैं, विदेशी कंपनियों को फ़ायदा बनाया पहुंचाया जाता है, अंबानी ADANI को पहुंचाया जाता है। अंबानी कौन है इसका, ADANI कौन है? और अंबानी के बारे में जानती हूँ, उसके जब बच्चे की सगाई होती क्या होता है, तो एक महिला के ठुमके पे छिहत्तर करोड़ रुपए ADANI उड़ा देता है। कौन थी वो? जो रिहाना डांसर, उसके एक ठुमके पे। बताओ इतना देश रईस है, छियासी करोड़ लोग चार किलो चावल और चार किलो गेहूं पर पल रहे हैं, और देश के अंदर एक उद्योगपति एक महिला के ठुमके पे छिहत्तर करोड़ रुपए लुटा दे रहा, तो मजाक नहीं है देश के साथ ये। प्रधानमंत्री इस पे जवाब क्यों नहीं देता है? फालतू की बकवास करता है। अबे बूढ़े, बूढ़ा हो गया है, तेरी हरकतें नहीं जाएंगी। अच्छे दिन दिखा दिखा के देश के बहन बेटियों को नंगे कर दिया। आप मणिपुर में देखो, कोई भी न्याय नहीं मिला, वहां पर भी उनका शासन, कोई न्याय मिला क्या? मुख्यमंत्री इनका, उसके बाद उन महिलाओं के साथ जो सामूहिक रूप से रेप हुआ, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में हुआ। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में क्या हुआ उस छात्रा के साथ? इनकी IT cell के थे ना तीन दरिंदे भैंसी, तो काम मर गए थे। वो हिंदू बेटी नहीं थी। उनके घर पे कौन बुलडोजर चलाएगा भाई? उनका एनकाउंटर कौन करेगा? मगर उन पर बुलडोजर नहीं फिरेगा, उनका एनकाउंटर नहीं होगा, क्योंकि भाजपा के पले हुए <laughs> थे, समझो। भारत की बेटियों की इज्जत लूटते हैं और ये बेटी बचाएंगे बेटी पढ़ाओ का नारा देंगे। उसको महिला खिलाड़ियों को दो गोल्ड मेडलिस्ट जो थी, उनके साथ क्या किया, यौन शोषण किया है, वो रोती रही, उन्हें खेल छोड़ने पर मजबूर किया इन लोगों ने। मनीषा वाल्मीकि के साथ क्या किया, उन्नाव में क्या किया, बुलंदशहर में क्या किया, बदायूं में क्या किया, और उसको फिर नेता बना रहे। उसको कौन था इसका वो आवार आवारा मेंटल लड़का था जो, कहाँ लखीमपुर खीरी में, याद है ना, जिसने गाड़ी चढ़ा दी थी किसानों के ऊपर, कुचल के मार दिया था, वो भी आज चुनाव लड़ रहा है। तो ये सोच है इनकी। तो मैं कहता हूँ कंगना राणावत के लिए MODI जी का दिल दिमाग सब धड़कने लगता। वो कहता है तुम्हारे कुछ होता है तो हमारा दिल कलेजा सब फट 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 होने लगता है। तो MODI जी उसके लिए ट्वीट करते हैं, जेड प्लस सुरक्षा दे देते हैं उस महिला को, और मंडी में चुनाव लड़वाते हैं।
आप बोल रहे हैं महिलाओं को प्राइम मिनिस्टर MODI सुरक्षा नहीं दे रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर MODI का कहना है जितनी महिलाओं को 2014 के बाद सुरक्षा लिया गया है, जितना उनको एक फैसिलिटी मिली है, महिलाओं को 30 परसेंट आरक्षण का भी जो बिल अभी संसद में लाया गया था, और महिलाओं को मंचों पे केवल फूल या गुलदस्ते लेकर नहीं खड़ा कर, किया जाता है, बल्कि उनको मंचों से भाषण देने, स्पीच देने और अपनी प्रतिक्रिया कहने को भी कहा जाता है। इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
और ये किसको सम्मान दिलाएगा? पहले अपनी पत्नी को सम्मान दिलाता, नहीं दिलवाया। उसका मंगलसूत्र देता, मंगलसूत्र कौन होता है औरत का? उसका पति। तो पति तो हवाई जहाज़ में उड़ता फिरता, उसका मंगलसूत्र दिखती, कब आएगा कब आएगा कब आएगा? ज़िंदगी हो गई। जवानी खराब कर दी पत्नी की इसने। तो फिर और महिलाओं क्या देगा? पहले अपनी पत्नी को सुरक्षा दे, रक्षा दे, उसको दे, क्या नाम है आरक्षण? अपने घर का संरक्षण दे, उसे संरक्षण नहीं दे रहा। पता नहीं खासा प्रधानमंत्री है। प्रवचन के अलावा कुछ आते इसको बाबा बना दो कपड़े पहना के। समझे? ये प्रवचन देता रहा, प्रवचन कपड़े पहना दिए, पीले ले तो कहीं ये कुछ अच्छा नहीं दिखाई देगा। तो ये वो आदमी है। तो अभी देश की जनता इसको नकार चुकी है और अगर ये आता भी है तो कहीं ना कहीं जो मशीन का खेला है इनका, ठीक है ना, मशीन से आ सकते हैं, मशीन हैंग करके, नहीं वरना तो वैलिड ठप्पा पेपर पे आता ना चुनाव तो इनका मुँह काला कर देती जनता मार मार के ठप्पे, समझे नहीं? तो ये कब के निकल लिए होते? मगर इनके पास मशीन है, इसलिए कभी चार सौ पार, आठ सौ पार, चार हज़ार पार, ये कुछ भी कह सकते हैं। तो ये प्रधानमंत्री को शर्म भी नहीं आती है कि ये कैसी बातें कर रहा, क्या नहीं कर रहा। अभी देख लो वहाँ रायबरेली में, अमेठी में, वहाँ क्या हुआ पत्रकार को, उसको मारा बेचारे को, कौन सा था वो त्रिवेदी, समझे नहीं, उसको ठोंका बेचारों, क्या जगह जगह मारा, कह रहा कहाँ कहाँ दर्द हो रहा है, इतना मारा मुझे। और उसने पूछ लिया कि भाई कितने में आई महिलाएँ, तो कह रही मैं सौ रुपये में आई हूँ, पचास रुपये में, स्मृति ईरानी की रैली में। तो कितनी बुरी तरीके से मारा। अमित शाह की रैली में जब आई महिला, तो किराए से लोग आ रहे हैं, पैसे से आ रहे हैं। आप पूरे दिल्ली में चुनाव हो रहा, कहीं भी दिखाई दे रहा कहीं किसी का कुछ नहीं दिखाई दे रहा। मगर इनके देख लो, CONGRESS वालों के, भाजपा वालों के, आम आदमी वालों, कटआउट लग रहे हैं। एमसीडी के कटआउट अब होल्डिंग लगे हैं इनके प्रत्याशियों के। एक कटआउट का मैडम दो लाख रुपए है, एक कटआउट लगने का, पंद्रह दिन का वहाँ। तो गरीब प्रत्याशी कहाँ से लड़ लेगा भाई वो? और इनके सैकड़ों कटआउट लग रहे हैं, तो कौन लड़ेगा भाई? हमारे पास इतना पैसा है, गरीब आदमी के पास पैसा है। लोकतंत्र किस लिए बनाया था? गरीब से गरीब आदमी भागीदारी ले सके, गरीब से गरीब आदमी चुनाव लड़ सके लोकतंत्र के अंदर। तो गरीब आदमी तो चुनाव लड़ने के लिए पैदा नहीं हुआ, वो तो सिर्फ वोट देने के लिए पैदा हुआ है, चिल्लाने के लिए पैदा हुआ है, नारे लगाने के लिए पैदा हुआ है, दरी बिछाने के लिए पैदा हुआ है। मगर देश का नेता बनने की कोशिश करेगी तो उसको जेल का रास्ता थमा देंगे कि जेल में जा। कोरोना काल में जैसे मरवाया था लोगों गरीबों को, तो वो बहुत दिक्कतें करी इन्होंने करी, ये देश को मूर्ख बना रहे हैं। कभी कहते हैं कोड बिल लाएँगे, कभी एनआरसी लाएँगे, कभी इससे क्या भारत को मिल रहा है? भारत को ज़रूरत है सीधे सरल तरीके से आप देखा जाए तो सरलता से देखिए कि आप शिक्षा है, स्वास्थ्य है, रोज़गार है, सुरक्षा है, है महँगाई है, इन पर लड़ने की ज़रूरत है। भारत अपने आप विकसित हो जाएगा। मगर विकसित थोड़ी तो बिकाऊ देश बना रहे हैं। जहाँ विदेश जाता है वहाँ जाके प्रॉपर्टी डीलर की तरह दुकान लगा देता कि ये रेल बिकाऊ है, ये बिकाऊ है, ट्रेन बिकाऊ है। क्योंकि गुजरात से कितनी लड़कियाँ गायब करी इन्हें? बयालीस हज़ार पिछले पाँच साल में। जवाब देना मोदी सरकार। मैं थोड़ी कह रहा हूँ उनकी सरकार कह रही बयालीस हज़ार महिलाएँ गायब हो गई पाँच साल में, तो कहाँ गई वो? ब्याजी बयालीस हज़ार बेटियाँ गुजरात की।
आ, आप अपने अभी सवाल किया कि यहाँ पे हर चीज़ बिकाऊ हो जा रही है। प्राइम मिनिस्टर मोदी का कहना है कि हम आत्मनिर्भर भारत बनाए हैं, जो कि जितना के समय में जितना इम्पोर्ट हो एक्सपोर्ट हो रहा है बाहर, उतना पहले नहीं हुआ था। 2014 से पहले उतना नहीं हुआ था। भारत को एक आत्मनिर्भर बना रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, इतना मैडम बात सुन लो, इंपोर्ट इतना हो रहा है तुम भी नहीं जानती हो कितना बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है।
बात आपने अभी ईवीएम
बीफ जो मशीन है, जो गाय काटने की मशीनें थी, उस पर सब्सिडी दी है मोदी सरकार ने। जवाब देना मोदी। गाय सबसे ज़्यादा इनके इन, इनके शासन में कटी है। बीफ एक्सपोर्ट हो रहा है, तुम सही कह रही हो, एक्सपोर्ट हो रहा है गाय का गो कस जो कस गो कसी हो रही है। वो जो मशीनें जो आई हैं जो गाय को काटती हैं, उस पर मोदी सरकार सब्सिडी देती है और इलेक्ट्रॉन बोर्ड के माध्यम से पैसा लिया है। किससे? जो गाय काटती हैं जो कंपनियां, उन्होंने इन्हें चंदा दिया है, चंदे का धंधा, समझे? ये हालत है इनकी। तो बीफ एक्सपोर्ट सबसे बड़ा जो एशिया में क्या पूरे वर्ल्ड में सबसे नंबर वन बनाने की ओर जा रहा भारत का। ये प्रधानमंत्री ने बीफ एक्सपोर्ट गाय कसी इस देश के अंदर भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के शासन में हुई है। और ये कहते थे गाय माता गाय माता, ये वो लोग हैं जो गाय को कटवाते हैं, गाय माता का एक्सपोर्ट करते हैं, है उसका कत्ल करके उसको बेचते हैं और देश की जनता को लड़ाते हैं गाय माता के नाम। बेशर्म हो, मर जाओ, देश की जनता जानने लगी है सब कुछ, बेशर्म हो तुम।
आ, ये थे हमारे साथ नरेंद्र जी, और आपका क्या कहना है इस पे, आपका प्रतिक्रिया क्या है? मैं हूँ आस्था पांडे, कैमरामैन आशीष के साथ।